कान नाक और गले पर और ENT पर बातचीत के लिए हमारे साथ तीन डॉक्टर्स जोड़ रहे हैं आयून का परिचाप कराएं प्लीज वेलकम डॉक्टर ईशा परी तुली नमस्कार डॉक्साब आप प्रोफेसर हैं की वर्दमान महावीर मेडिकल कॉलेज और सफदर जंग हस्पताल से और स्वागत करते हैं डॉक्टर कवर सेन का आपका भी स्वागत है तर हमारे कारेक्र में आप है प्रोफेसर नहीं एचोडी एंट डॉक्टर आरे मिल हॉस्पितल से और ऑनलाइन माथ्यम से नॉइडा से ह हमारे साथ जुड़ रहे हैं डॉक्टर रोहिट सकसेना हैड और नेक्स सर्जन शार्दा ऑस्पितल डॉक्टर रोहिट गुद मॉर्निंग पहला सवाल आप से हम लेते हैं एंटी की जब हम बात करते हैं एंटी तीनों चीजे साथ में ली जाती हैं तो क्या यह तीनों नाक में इंफेक्शन है गले में इंफेक्शन है तो चांसिस होते हैं कि उसके वह इंफेक्शन कान में भी जा सकता है इसलिए अगर साइनस का इंफेक्शन है नाक में तो वह कान में जा सकता है अगर अडिनॉट की समस्या है नाक के पिछले हिस्से में नमबर टू अगर ट कोई सवाल करना चाहें तो आप हमें फोन कर सकते हैं हमारे नमबर नोट करें चुने एक एक दिली का स्टीडी कोड नमबर है दो तीन चुने नौ साथ पांच तीन दो 011-011 is our code and number is 230-97532 मैं आपसे एक और प्रशन जानना चाहूंगा मान लिजे आज कोई बच्चा पैदा होता है चार अगस्त को कब और कैसे पता चले कि वो सुन सकता है बड़ा अच्छा सवाल है आपका देखिए ऐसा अब यह होने लगा है और एक प्रोटोकॉल बनिया है जैसे ही बच्चा पै ही सुनता है अच्छा इसको बैरा स्क्रीनिंग कहते हैं दूसरा ओटो अकॉस्टिक अमिशन कहते हैं अब यह बहुत जरूरी होगा कि हर एक बच्चा जो अस्पिताल से डिश्चार्ज हो उससे पहले पहले उसका हीरिंग के लिए यह स्क्रीनिंग होनी चाहिए तो डॉक् मिशन एक बहुत ही छोटा जो टेस्ट होता है बहुत ही छोटा हैंड हेल्ड डिवाइस है और गवर्मेंट ऑफ इंडिया की बहुत सारी स्कीम्स हैं माइसोर का ओल इंडिया इंस्टिटूट ऑफ स्पीच अन हेरिंग का आउट्रीच प्रोग्राम है और उसने काफी कॉले इंस्टिट्ट में भी है और जहां तक मेरा अनुमाने थिंक तमिलनादू ऑन कैरेला आप्राबिली नेरली हंन्रेट पर सेंट कावरेज जिसमें सारे बच्चों की सब्च्छा पैदा होता है तो यह अभी क्या मेंडेटरी नहीं है सबजगा की यह टेस्ट कराया जाये यह mandatory सबजगा नहीं है क्योंकि जैसा डॉक्टर इशा ने बताया इसकी जो facility सबजगा उपलब्द नहीं है क्योंकि ये special machine होती है जिनके द्वारा ये test होता है कि ये बच्चे की सुनाई में कोई कमी तो नहीं है और जितने metropolitan cities हैं या बड़े cities हैं ये सुविधा महाँ पर उपलब्द है लेकिन भारत में लगबग 6 करोड आप बता रहे थे ऐसे लोग हैं जो सुन नहीं सकते जी 6 करोड 30 लाख 6 करोड 30 लाख ऐसे हैं 63 मिलियन लोग जो हैं बच्चे भी हैं और अडल्ड भी हैं जिनको सुनने की समस्या है जिनको उजा सुनाई देता है या बच्चे भी हैं और उसमें से मैं कहना चाहूंगा कि 27,000 बच्चे हर साल एड हो जाते हैं और इसलिए सवाल उठता है कि अगर कोई है ऐसा वैक्ती जो सुन नहीं सकता क्या medical science में इतनी advancement हो गई कि हम उसकी मदद कर सकते हैं क्या surgery से मदद हो सकती है डॉक्टर रोहित क्योंकि आप तो surgeon है अगर कोई सुनने ही सकता क्या surgery से उसे वापस ऐसा हो सकता है कि वो सुनने लग जाए जी हाँ बिलकुल हो सकता है एक डिवाइस है cochlear implant जो सुनाई देने का आपका याद्र होता है कान के अंदर उसको replace कर देता है और उससे बच्चा सुनने लगता है जितनी जल्दी डिटेक्ट हो जैसे बात ट्रक्टर कावर से कह रहे हैं कि स्क्रीनिंग टेस्ट मेंडेटरी होने चाहिए और और अगस्टिक अमेशन अब बहरा इसे पता लग जाता है कि बच्चा सुन नहीं रहा जितना जल्दी पता लगेगा उतना ही ज्यादा असान होता है इस सरजरी को करना और उतना ही अच्छे रिजल्ट आते हैं इतनी उमर में यह सरजरी की जा सकती है यह अब लगबक दो साल के शुरू कर सकते हैं दो साल में तो कुछ लोग पेले भी कर देते हैं यह यह अपका एरिया होता ब्रें का वो दो साल बार टेटोरियेट होना शुरू हो जाता है मतला हो सांड परसीव नहीं कर पाए गांतो हेलो राम जी गुड मॉर्निंग हेलो जी नमस्ते अपना सवाल पूछिए मैं मेरा सवाल था कि हमको एनी टाइम लगता है कि दाहिने कान से हमको कहीं भी कोर्ग करते हैं कलते तिर कि हमको लगता है हलका स्कीटी की आवाज आती है जी जो कि मेरे में से इसा महसूस होता है और दाहिने कान में जैसे सोने पर उठे पर हमको लगता है कि जैसे उसमें महल है कि क्या है खट खट जैसे कोई चीज भाता है ऐसा महसूस होता है दाहिने कान से राम जी उमर कितनी है आपकी उमर 39 तो बाएं कान ठीक है बाएं कान में तो हमको ऐसा महसूस नहीं होता है यह प् तो उसमें दिखाने के बाद एक बार मैं विजिट किया ता लेकिन दुब दवावा दिये थे लेकिन उस तरह से हमको वो नहीं मिली जो कि प्रावलम्स थे स्वेम बताया थे लेकिन कुछ उसमें कपलता नहीं हाते लिए शुक्रिया तो सब्सक्राइब काफी कॉमन है सबसे पहला जरूरी है कि आप कान दिखाएं देखें आपका परदा ठीक है कोई मेल नहीं और अपनी सुनाई की जाच करें अगर आपकी सुनाई की जाच ठीक है तो आम तोर पे हम रियाशूरंस देते हैं मरीज को इसमें घबराने की बात अपको सीटी की आवाज रात को ज्यादा सुनाइ देती होगी जब सन्नाटा है सारे दिन में गाड़ी चल रही है प्रैसर कुकर की सीटी लोग बात कर रहे है तो उस टाइम पे हमें ये आवास नहीं सुनाय देती या कम सुनाय देती हमें तंग नहीं करती पर रात को जब एकदम quiet है, तब हमें यह आवास जादा सुनाई देती है, this is providing your hearing is normal, दूसरे कान में जो फड़ फड़ाना है, इसके दो तीन कारण हो सकते हैं, कान के तीन हिस्से होते हैं, एक बाहरी हिस्सा जहां पर मेल जमती है, एक बीच का हिस्सा मिडल एर, और एक अंदर का हिस्सा, जह होती है, आपने देखा होगा, जब आप पहाडों में जाते हैं, तो कान बंद हो जाते हैं, खुल जाते हैं, तो जब इसमें कोई problem होती है, तो भी यह हो सकता है, so first and foremost is self-medication ना करे, and shoot वड़ाना, क्योंकि आपने अलग-अलग हिस्से कहें हैं, डॉक्साब आप ये model लाए हैं, थोड़ा बताइए, कान की anatomy क्या है, जरूर, जरूर, देखिए, हमें तो ये इसरा भारी कान दिखता है, कान का फूरा structure यहां है, और जो भी उसके अंदर का हिस्सा है, सब हमें इस model के जरीए पता चल रहा है, देखिए मैं इस model के जरीए बताना चाहूँगा, ये भा external ear, और इसके जो canal ये जा रही है, ये part of the external ear, उसके बाद ये परदा है, ये परदा है, और ये कान के बीच का भाग है, ये है middle ear, इसमें की तीन हड़ियां होती हैं, ये छोटी-छोटी तीन हड़ियां हैं, मेलियस, इनकस, एन स्टेपीज, और तीसरा हिस्सा अंदुरूनी कान है, आंतरी कान, ये है कौकलिया, semi-circular canal और ये कौकलिया, और इसके बाद ये कान के सुनाई की नस है, जो ये जाती है, ब्रेन में, ये external ear हो गया, ये middle ear हो गया, ये internal ear हो गया, जे बलकुल, तो कौन सी समस्याइं लेकर आते हैं, आपके पास लोग, सरजरी कराने के लिए? ज्यादा इक्स्टेंसे होती है वो अटी भी कराती है कांगी उसमें तो से जर्जिरी बिल्कुल मेंडेटरी होती है जिती जल्दी कराएं वरना वो कॉंप्रिकेशन वो लीड करती है मतलब उससे धिमागी इंफेक्शन हो सकते हैं उसको बिल्कुल इगनोर नहीं करना जिससे उन्हें बाद में लुक्सान होता है सुनाई देने में भी शक्ति की शम्ता भी कम हो जाती है और बाकी जो डैमेज है वो और बढ़ जाता है तो से जो सब्सक्राइब हो जाते हैं एक कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं मध्यप्रदेश से आए उनका सवाल लेते है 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 लो जी मुकेश्ची नमस्कार अपना सवाल पूछिए दीमेल मेरी मिसेश को मैं गले में दार्दोर जलन है जी जैसा कि आपके डॉक्टर को दिखाया है तो वह टॉंचन की बोलना है टॉंचन बढ़े हुए हैं और एक गले में निचले इस्टे में एक छोटी सी गठ अने जी जी जैसा कि आपके डॉक्टर को दिखाया है और उनों बताया है जलन का कारण दूसरा होता है कि पेट का जो एसेड होता है वो ऊपर गले पे आ जाता है और यह पेट का ऐसेड को गले में आने से गले में जलन होती है सीने में जलन होती है दूसरा कारण है कि टॉं को फिर operation से निकलवा दे रहा चाहिए नहीं तो आज कल दवाईयां बहुत अच्छी अच्छी आ गई हैं उस दवाई को देकर अच्छी एंटीबाटिक आ गई है उस दवाई को देकर यह ठीक किया जा सकता है ची एक और कॉलर है इसमें फॉन लाइन पर लगतार आप फोन यह दो तीन चुने नौ साथ पांच तीन दो पर एंटी में अलर्जीज भी होती हैं कि आंखों कानों के जो हैं इंफेक्शन भी केसे होते हैं कास्ता और पर मॉंसून के टाइम पर यह साइनसाइटेस इस क्वाइट कॉमन गला खराब होना कान में फंगस होना यह सारी काफी ट्रिगर हो जाती हैं आप घर को प्रॉपली धूप नहीं सकते तो डेस्ट माइटस वगरा कंटिनू करते हैं तो उन चीज से भी काफी नेजल आलर्जी ट्रिगर हो समाधान क्या है इसका समाधान यह है कि मल्टिप्रांग ट्रीटमेंट होता है इसका पिशंट को अ आपने जो फेस टाल है उसको हफते में दो या तीन बारी बदलना है उसे गुन-गुने पानी से दोना है उसने अपनी मैट्रेस जो है उसको कम से कम हर दस दिन में धूप लगानी है वाक्यूम कर सकता है आज कल मैट्रेस प्रोटेक्टर आते हैं वो बेड़ पर लगाए अप अलर्जी जिनको होती है उनको ट्वाइस पूरी हाईजीन करते हैं जिनका ध्यान रखना होगा डॉक्टर रोहेत अगले कॉलर जो सवाल पूछ रहे हम चाहते हैं कि आप उसका जवाब दें इटावा से कॉशल जी है अलो को यह थालो को जी मोलिये है अधैक को जूशन अपना सवाल पूछे अपने दिलेविजन का वोल्यूम कम कर दीजिए को जल्दी से सवाल पूछ यह चूको जोड़िशिए नव उद्दावा सेना ओ घरिंधान कि नब उद्दाए तक सभी को जी घरिए जा नबें उद्दा जी सवाल पूछे प्लीस अपना सवाल पूछे मैं यह जानना चाहरा हूं अभी आई फ्लू भी चल रहा है इसलिए तब को आपके सवाल के लिए आप जब भी कभी कोई कॉई कॉल करें तो टेलिजिन का वॉल्यूम ज़रूर कम करतें ताकि हमें आपकी आवास साफ साफ आ सक डॉक्तर रोहित यह जो आई फ्लू है इसका भी क्या कान से भी कुछ लेना देना है एंटी से नहीं है यह वारें इंफेक्शन होता है और नॉमली इसके लिए एंटिसेप्टिक या आई ड्रॉप्स देते हैं यह सेल्फ फीलिंग है आउटमाटिक लिए कर जाता है जब तक जब हम एंट की बात करते हैं तो तंबाकु लेने से तो बहुत फरक पड़ता है सर आप सिगरेट के पैकट कहें कि देख ली जो स्पिक्या क्या बना होता है तंबाकु लेने सबसे बड़ा जो एफेक्ट है वो होता है और जैसे किसी के मुँ में छाला हो जाता है जादा लगाते रहते हैं वो नहीं करना चाहिए कोई भी छाला जो दो हटे तक हीलना कर रहा हूं ठीक ना हो रहा हूं नहीं आप जावा लागाने के बाद तो उसको दिखाना मौश जरूरी है और जो सकता है और और जो और जो जल्दी पकड़ लेक्टे हो जल्दी जी शुकरिया डॉक्टर डॉक्तर कवर आपसे अगर हम जाना चाहिए गले केस्व थाष्टे के हैं बात करतें कि अभी तक हमने कान की बात की तो गले के लिए क्या कुछ किया जा सकता है ताकि हमारा गला ठीक रहे पो Response To Other और जो ठीक रहे उसके लिए ज़रूरी यह थै कर मौनसून के सीजन में कोल्ड चीजें ना खाएं ठंडी चीजें ना लें और रेगुलर सुबे शाम नमक के पानी से गरारे करें और अपनी डाइट में विटेमिन C की मातरा बड़ा दें साथ में ऐसा खादे पजात लें जिसमें की विटेमिन C और मात्रा में अधिक हो और इसके अलावा मैं कहूंगा जो जनकों की बात करने के लिए रहां करना पड़ता है यहल overlooked को प्रोफेशन ऐसा होता है कि उनको भात बोलना पड़ता है थे तो उनको वोक उखाहिजिन के के लिए हम एडवाइस करते हैं एक तो लंबे टाइम तक वो जो है अपने गले को जोर ना दें और बीच बीच में रेस्ट लें और इससे वोकल हाईजीन मेंटेन करेंगे तो जैसे कोला ड्रिंक्स हैं यह बहुत खराब चीज है इनको नहीं लेना चाहिए इससे रिफलक्स ह होता है और एक्सेसिव टी एंड कॉफी ज्यादा चाय और कॉफी नहीं लेनी चाहिए इससे भी वोकल हाईजीन खराब होती है जी बिलकुल तो अपनी वोकल हाईजीन ठीक रखें और कानना गले पर भी ध्यान दें आज करकर में आके चर्चा करने के लिए तीनों अधिक्यू